जय हिंद मित्रों, इस वक्त हम खड़े हैं आ, हमारे ये पहाड़ी कोरवा हैं आप। क्या नाम है आपका? आपका नाम?
नाम और ठीबूराम
हम्म। चिबूराम। क्या क्या जाति है आपका?
कोरवा।
पहाड़ी कोरवा है।
ता
तो किस गांव में रहते हैं आप?
सार बाहर
सार बहार। और अभी कहाँ जा रहे हैं?
परसा खोला
परसा खोला के ही बाद उधर है परसा खोला आगे।
आगे।
और दूधी टांगर से आ रहे हैं पैदल पैदल।
हाँ हाँ तो वो भी आथन ना हम पैदल।
त, त कई किलोमीटर है?
तो को जानी भी और नहीं जाना हम नहीं जाना।
कतका बेर से रेंगे रहे?
अरे दस बजे
दस बजे।
सवेरे दस बजे से चले हैं आप लोग।
हाँ तो
और ये लगभग साढ़े चार अभी शाम को हो रहा है। तो क्या वहाँ पर क्या करेंगे अभी वहाँ पर जाके?
वहाँ का करबो?
बिक्री बटा
बस बिक्री बटा करबो।
क्या लेके चले हैं ये? ये बिक्री करेंगे?
हाँ।
क्या है ये?
सुपा तो है।
सूपा है।
तो?
इसको आप अपने हाथ से बनाते हैं?
हाँ तो किसे नहीं बनाबो।
हाँ, बहुत बढ़िया। ये देखिए, ये बढ़िया सूपा है, मेहनत से करते हैं वहीं पर, वहीं के बाद से अपन बनाकर जीविकोपार्जन करते हैं।
बनाथन तो, तो। हाँ। वाह। तो
और सुबह से चल के शाम तो यहाँ बाजार हाट में पहुँचते हैं।
हाँ बस बाजार में बेचना है तो ठीबूराम।
बाजार में, और वहाँ बेचना है, है ना? क्या नाम बताए? ठीबूराम।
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 हम्म।
ये थे, ये हमारे ठीबूराम है। और इस तरह से सवेरे से सवेरे दस ग्यारह बजे से चल के यहाँ संध्या के साढ़े चार बजे तक यहाँ आगे एक बाज़ार है जिसका नाम झोरा घाट के समीप जो है, परसा खोला के समीप जो है वो बाज़ार है।
वहाँ जाएगा
और परसा खोला में वहाँ पर बाज़ार करके उसको बेच के फिर आप लौट जाएंगे, फिर रात को पहुँचेंगे।
तो फिर बाजार जाओ बस अब अब घर जाएंगे, रात को कहाँ इतने टाइम पहुँचेगा?
हाँ, कल पहुँचेंगे।
हाँ काल नहीं पहुँचेगा तो परसों।
सकन परसों।
अच्छा, इतना दूर है।
क्या नहीं सकना परसों तो
और आप जो है ये कितने में बेचते हैं एक सुपा को?
वो दो ही सौ।
दो सौ में एक सुपा बेचते हैं, अपने हाथ से बनाते हैं।
हाँ बना हाँ
तो रोज बिक जाएगा ये? रोज बिक जाता है जब आते हैं कि कुछ दिन लगता है?
कहा
ओ अभी तो नहीं बिकेगा, सब बिक जाएगा।
हाँ अभी कहाँ बेची अभी तो कल बाजार
अभी कहाँ बिक्री होगी कल बाजार में तो बिक्री होगी।
हाँ, कल बज, बाजार कल है।
से तो हुई। हाँ
अच्छा, तो परसा भाटा बाजार जाएंगे जो बालकों में है,
हाँ
हाँ पहुँचना है।
वहाँ पहुँचना है। तो आइए, आपका नाम बताइए।
बुधवारी।
बुधवारी। तो आप कौन जाति से हैं?
pahadi korwa।
आप भी पहाड़ी कोरवा हैं। आप क्या लेके जाएंगे परसा भाटा बाजार में बेचेंगे?
हाँ परसा भाठा बाजार में बिक्री करबो।
का बेचबे? का का चीज बेच?
सुपा।
और एक आए, एक आए।
ए तो कपड़ा ए डेपची भाड़ा ए रांधे खाए बर।
अच्छा, रांधे खाए बर है, लेकिन मेन है सूपा।
हाँ हाँ
और एला परसा भाटा में बेचना है अपन ला।
हाँ परसा भाठा में बेचना है।
और ओकरा बाद फिर ओकर बाद आप मन फिर से दूधी टांगर चले जा
हाँ।
हाँ फिर दूधी टांगर जाबो।
यही रास्ता से,
ये नहीं वो गाड़ी से जाएगा।
यही
वहाँ से गाड़ी।
हाँ वहाँ से गाड़ी से जाबो।
हाँ गाड़ी।
हम्म तो आप लोग बहुत मेहनत करते हैं। तो ये थे पहाड़ी कोरवा दूधी टांगर से और यहाँ बालको परसा भाटा इसी पगडंडी के रास्ते होते हुए झोरा घाट परसा खोला होते हुए, परसा खोला के रास्ते से होते हुए यह बालको परसा भाटा में इस बांस से बने सूप को बेचेंगे और यही इनके जीविकोपार्जन का जो है जरिया है।
ठीक है। पर पता।
हम शासन प्रशासन से भी निवेदन करते हैं कि इस तरह के पहाड़ी कोरवाओं के लिए अन्य छोटे उद्योग, कुटीर उद्योग में इनको सम्मिलित किया जाए ताकि यह सब जीविकोपार्जन में मेहनती मेहनत करके और भी बेहतर तरीके से अपने घर परिवार को चला सकें।
हाँ हाँ।
और इतनी मेहनत करके जो ये पैदल पूरा दिन व्यतीत करते हैं, इनके लिए संसाधन की भी व्यवस्था की जाए ताकि ये बाजार तक पहुंचने में इनको सहूलियत प्राप्त हो और ये अच्छा व्यवसाय करें।
अरे दिन भर भूख प्यास भले
क्या चाहते हैं आप? चाहते हैं सुविधा मिले,
मिल, मिल अरे सुविधा कर देते बहुत अच्छा रहती।
है ना?
ता अब इतना पहाड़ में अब मैं आत हूँ तो बहुत के गर्म पसीना बहुत हमको तकलीफ़ है जाने।
तो ये हमारे जी तकलीफ है।
हाँ ता।
तो यह राष्ट्रपति के दत्तक पुत्र माने जाते हैं पहाड़ी कोरवा। इनके लिए यदि आज भी इसी तरह से पैदल चलते हुए और कोसों दूर तय करना पड़े और बाजार हाट में जाकर अपना जीविकोपार्जन करना पड़े, तो ये कहीं ना कहीं शासन के लिए भी एक आ, कार्य क्षेत्र करने की आवश्यकता है। और ताकि इस तरह से जो है गरीब पहाड़ी कोरवाओं को व्यवसाय मिल सके, उन्हें संसाधन मिल सके, ताकि संसाधन के अभाव में इन्हें इस तरह से पैदल यात्रा न कर, करना पड़े। और जैसा कि हम आपको मित्रों दिखा पा रहे हैं, देखिए इस तरह से जो है यहाँ पर बीहड़ क्षेत्र है, बीहड़ जंगल क्षेत्र है। यहाँ पर जो है जंगली जानवरों का भी जो है समावेश है इस जंगल में, कहीं ना कहीं खतरा भी है। तो इस तरह से इन पहाड़ी कोरवाओं के लिए भी संसाधन की व्यवस्था की जाए, सड़क की व्यवस्था की जाए, ताकि ये आसानी से जो है अपने व्यवसाय स्थल पर पहुंच सके और अपना व्यवसाय कर सके। उनके क्षेत्र में भी नज़दीक में ही इनको बाजार हाट या व्यवसाय या कुटीर उद्योग पर इनको व्यस्त करने की आवश्यकता है, ताकि इनके परिवार में खुशियाँ जो है वो बढ़ जाए। धन्यवाद। कैमरा सहयोगी पुरुषोत्तम साहू के साथ मैं प्रधान संपादक Mukesh Bharti.